हेलो गाइस, आप देख रहे हैं SK11expert का यूट्यूब चैनल। आज के इस वीडियो में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं जो आपको नमीबिया वर्सेस यूएसए के बीच में यहाँ पर वर्ल्ड कप वर्ल्ड कप क्वालिफायर का के जो प्लेऑफ मैचेस कल से स्टार्ट हो रहे हैं उसका फर्स्ट मैच के खेला जाता दिखने वाला है। एकदम अच्छे से गाइज आपको पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मैं देने वाला हूँ। नमीबिया के काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर नहीं खेलने वाले हैं, वो इंजर्ड हैं, तो नए प्लेयर के बारे में एकदम अच्छे से आपको जानने को मिलेगा। दोनों टीम के हम हर एक प्लेयर का ओडीआई करियर का स्टैट्स देखेंगे, कमाल की आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा। तो वीडियो में गाइज बने रहें और वीडियो को पूरा देखते रहें। बाकी वीडियो को स्टार्ट करने से पहले सबसे इंपॉर्टेंट बात, इस मैच की फाइनल टीम अपडेट आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। तो अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन नहीं हुए हैं तो गाइस हमारे टेलीग्राम चैनल पर ऑलरेडी उनचालीस सौ से ज़्यादा लोग ज्वाइन हैं। आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप उस लिंक पर क्लिक कर कर हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर सकते हैं। बाई चांस अगर डिस्क्रिप्शन वाला लिंक काम ना करे तो आपको अपने टेलीग्राम में जाना है, सिंपली सर्च करना है at the rate S K eleven expert, आप कैपिटल लेटर में सर्च करिएगा। उसके बाद गाइस आपको हमारा ओरिजिनल टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, आप ज्वाइन कर लीजिएगा। अब चलिए गाइज इस वीडियो को मैं यहाँ पर स्टार्ट करता हूँ। अगर आपको वीडियो पसंद आए गाइज, मैच की एनालिसिस आपको पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ऑन कर लें ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अब सबसे पहले गाइज यहाँ पर हम नमीबिया का प्रोबेबल प्लेइंग 11 डिस्कस करते हैं। तो गाइज इनके लिए आपको सॉन फ्रॉचे के साथ जेन ग्रीन ओपनिंग करते दिखेंगे, इनके विकेट कीपर। वन डाउन आएंगे माइकल वैन लिंगर और टू डाउन पर आएंगे गरहड इरास्मस, ठीक है। फिर थ्री डाउन पर इनके ऑलराउंडर है लॉफ्टी ईटन, फोर डाउन पर निको डेबिन। निको डेबिन हो सकता है ऊपर भी आ जाए, ठीक है, ये कंफर्म नहीं है इनका। फाइव डाउन पर पी वाई फ्रांस है, सिक्स डाउन पर के ब्रिंकन स्टॉक है, ठीक है। और फिर तीन बॉलर हैं बर्नार्ड स्कॉल्स, ट्रम्पलमैन और बेन सिकोंगो, ठीक है। गाइस ये जो मैं आपको प्लेइंग 11 बता रहा हूँ ना, ये ऑलमोस्ट कंफर्म है, एक आध चेंजेस ही होंगे, ज़्यादा चेंजेस नहीं होंगे, ठीक है। बेंच पर इनके पास एम डू प्रूज है, जॉसी जॉसुअन जूलियस है और एम नगु नगु पिता है, ठीक है, जिनके खेलने के बहुत कम चांसेस हैं। अब गाइस इनके लिए जो मेन रहेंगे ना प्लेयर बैटिंग में, वो माइकल वैन लिंगन और गरहड इरास्मस रहेंगे, ठीक है। अभी नीचे आप स्टैट्स देखेंगे तो आपको पता चलेगा। As allrounder Lofty Eaton important है इनके लिए, ठीक है। उसके अलावा बॉलिंग में बर्नार्ड स्कूल्च और यहाँ पर ट्रम्पलमैन, ये कुछ इनके सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, ठीक है। आप इन पर स्पेशल फोकस रखिएगा। अब चलिए गाइस डायरेक्टली हम स्टैट्स ही देख लेते हैं ताकि आप हर एक प्लेयर के बारे में अच्छे से जान पाए। तो ये गाइस आप नमीबिया के हर एक प्लेयर का ओडीआई करियर का फुल स्टैट्स देख रहे हैं। यहाँ पर अगर आप देखेंगे गाइस तो एवरेज वाइज माइकल वैन लिंगल सबसे बेस्ट है, 40 का एवरेज रखते हैं, ठीक है। बाकी गरहड इरास्मस के पास भी 42 का एवरेज है, साथ में विकेट्स भी है इनके नाम पर, इसलिए मैंने बोला बैटिंग में ये दोनों सबसे मेन है। बाकी as allrounder Lofty Eaton important है, 27 मैच में इनके पास पाँच सौ रन है और साथ में दस विकेट भी हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा इनका। बाकी गाइस यहाँ पर देखेंगे तो पी वाई फ्रांस का भी रिकॉर्ड ठीक है, बीस मैच में एक सौ अट्ठासी रन और ग्यारह विकेट, ठीक है। बाकी बॉलिंग में बर्नर्ड स्कूल छत्तीस मैच में अड़तालीस विकेट और ट्रम्पल मैन उनतीस मैच में इक्यावन विकेट। ऑलरेडी बताया ये दोनों सबसे इंपॉर्टेंट टीम के बॉलर रहेंगे, ठीक है। बाकी प्लेयर का भी गाइस स्टैट्स देख सकते हैं, जिनमें जेन ग्रीन का मुझे एक डिसेंट स्टैट्स लगा और अगर वो ओपनिंग करते हैं देन बहुत अच्छे डिफरेंशियल रहेंगे, ठीक है, ध्यान रखिएगा इनका। अब चलिए गाइस हम दूसरी टीम यूएसए पर आते हैं, उनका probable playing eleven डिस्कस करते हैं। तो यूएसए के लिए गाइस आपको सुशांत मोदानी के साथ स्टीवन टेलर ओपनिंग करते दिखेंगे। वन डाउन पर मोनांक पटेल आएंगे, टू डाउन पर एरन जोन्स, थ्री डाउन पर गजानंद सिंह, फोर डाउन पर यहाँ पर सियान जहांगीर इनके विकेट कीपर, फाइव डाउन पर निसर्ग पटेल, सिक्स डाउन पर नौस्तुस केंजीगे और फिर इनके तीन बॉलर अली खान, सौरभ नेत्रावलकर और जसदीप सिंह। जसदीप सिंह की जगह टीम चाहे तो यहाँ पर काइल फिलिप को भी खिला सकती है, वो भी अच्छे फास्ट बॉलर हैं, ठीक है। तो इनकी जगह काइल फिलिप भी खेल सकते हैं। बाकी के प्लेयर मेरे हिसाब से बेंच पे रहेंगे, ठीक है। इनके लिए गाइस जो इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे वो यहाँ पर हैं as a allrounder Steven Taylor, ठीक है। आप ज़्यादा बैटिंग पर कॉन्सेंट्रेट कॉन्सेंट्रेट करते हैं, ये वेस्ट इंडीज़ के लिए भी खेल चुके हैं गाइज अगर आपको नहीं पता है तो। बाकी मोनांक पटेल इनके कैप्टन इंपॉर्टेंट बैटर रहेंगे, एरन जोन्स अच्छे हैं, ठीक है। एज ऑलराउंडर निसर्ग पटेल, नौस्तुस केंजिगे अच्छे हैं और बॉलिंग में अली खान और नेत्रावलकर अच्छे हैं, ठीक है। अभी नीचे स्टैट्स देखेंगे सभी प्लेयर्स का तो और अच्छे से आप जान पाएंगे। चलिए गाइज यहाँ पर हम यूएसए के हर एक प्लेयर का फुल स्टैट्स देख लेते हैं, यानी कि इनके ओडीआई करियर का स्टैट्स आपके सामने हर एक प्लेयर का स्टैट्स है। बस यहाँ पर अभिषेक परादकर, ठीक है, वत्सल वघेला और उस्मान रफ़ीक, इन तीन प्लेयर का मुझे अभी स्टैट्स नहीं मिला है। बाई चांस ये खेलते हैं तो इनका स्टैट्स अगर मुझे मिलेगा तो मैं टेलीग्राम चैनल पर आपके साथ शेयर कर दूंगा। अगर गाइस देखेंगे स्टैट्स वाइज तो एवरेज वाइज सबसे अच्छे जो प्लेयर यहाँ पर आपको दिख रहे हैं वो है एरन जॉन्स। यहाँ पर थर्टी थ्री मैचेस में बारह सौ से ज़्यादा रन है, चालीस का एवरेज है। बाकी मोनांक पटेल के पास भी थर्टी सिक्स का एवरेज है। स्टीवन टेलर का अच्छा ऑलराउंड रिकॉर्ड है, सैंतीस मैच में छब्बीस के एवरेज के साथ रन है, साथ में थर्टी थ्री विकेट्स हैं, ठीक है, तो आप इनका ध्यान रखिएगा। बाकी सुशांत मोदानी बीस मैचेस में यहाँ पर पाँच सौ सत्तर रन है, अट्ठाईस के एवरेज के साथ, ठीक है। और गाइज यहाँ देखेंगे निसर्ग पटेल इकतीस मैच में चार सौ उनतीस रन, इक्कीस के एवरेज और उनतीस विकेट भी है इनके पास, अच्छे ऑलराउंडर हैं। एन केंजीगे यहाँ पर उनतीस मैच में दो सौ ग्यारह रन और साथ में तीस विकेट, ये भी अच्छे ऑलराउंडर हैं। अली खान बहुत अच्छे फास्ट बॉलर हैं, सात मैच में इनके नाम पर चौदह विकेट है। नेत्रावलकर अच्छे फास्ट बॉलर हैं, अड़तीस मैच में तिरसठ विकेट के साथ। Jasdeep Singh decent fast bowler, चौदह मैच में पंद्रह विकेट। उसके अलावा गाइज काइल फिलिप के पास तीन मैच में तीन विकेट है और एस मुखमाला के पास आठ मैच में यहाँ पर डेढ़ सौ रन है, ठीक है, तो आप इनका ध्यान रखिएगा। तो गाइज़ यहाँ पर स्टैट्स वाइज जितना भी आपको मुझे बताना था सब कुछ मैंने एकदम अच्छे से आपको बता दिया है, दोनों टीम के इंपॉर्टेंट प्लेयर्स भी बता दिए हैं। तो गाइज़ अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो एक लाइक ज़रूर कर दे, एक लाइक बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है आपके लिए रेगुलर वीडियोस बनाने के लिए। साथ में चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को भी ऑन कर ले ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अब चलिए गाइज़ यहाँ पर हम अपनी Dream11 की टीम डिस्कस कर लेते हैं।
उससे पहले गाइज आप में से काफ़ी ज़्यादा लोगों को हमारे ओरिजिनल टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन करने में प्रॉब्लम होती है, तो गाइज अगर बाई चांस डिस्क्रिप्शन वाला लिंक काम नहीं करता है तो आप अपने टेलीग्राम में जाएं, सिंपली सर्च करें at the rate S K eleven expert capital letter में, आपको उसके बाद तीन चैनल मिलेगा। हमारा एक ओरिजिनल चैनल ये है जिसमें उनचालीस सौ से ज़्यादा लोग ज्वाइन हैं। ये दोनों चैनल फेक है तो आप इनमें ज्वाइन ना करें, जो हमारा ओरिजिनल चैनल है उसमें ज्वाइन करें, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर आपके लिए सब कुछ फ्री है गाइज। अब सबसे पहले गाइज यहाँ पर हम विकेट कीपर सेक्शन पर आएंगे, जहाँ पर आपको मिलेंगे मोनांक पटेल, ठीक है, जैन ग्रीन, एम डुप्रूज और एस जहांगीर। यहाँ पर एम डुप्रूज का खेलने का कम चांस है, एस जहांगीर खेलेंगे भी तो नीचे आएंगे तो रिकमेंड नहीं करूँगा। जो दो बेस्ट ऑप्शन है उनमें है मोनांक पटेल और Jane Green, no doubt best player यहाँ पर मोनांक पटेल है अपनी टीम के कैप्टन, एवरेज वाइज भी बहुत अच्छे प्लेयर हैं, आपको वन डाउन पर खेलते दिख जाएंगे। बाकी जेन ग्रीन अगर ओपनिंग करते हैं देन अच्छे डिफरेंशियल रहेंगे गाइज, ठीक है। वैसे इनको 53% लोगों ने लेकर रखा है, लेकिन मुझे लगता है बाद में सिलेक्शन गिरेगा, लेकिन ये ओपन करते हैं गाइस, देन आपके लिए अच्छे डिफरेंशियल पिक रहेंगे, वरना इग्नोर करिएगा, ठीक है। आते हैं बैटर सेक्शन पर, जहां पर गरहड इरास्मस और एम वैन लिंगन अपनी टीम के सबसे इंपॉर्टेंट दो बैटर्स हैं, दोनों के बिना मैं बिल्कुल नहीं जाऊंगा, दोनों काफ़ी कंसिस्टेंट है। इरास्मस तो गाइज आपने इनको टी ट्वेंटी लीग्स में भी खेलते देखा होगा, रिसेंट में यूएई वाले में भी कुछ बॉलिंग भी ये कर सकते हैं। वैन लिंगर बहुत अच्छे बैटर हैं, ठीक है, तो इन दोनों को जरूर लीजिए। बाकी यूएसए के सबसे मेन बैटर में से एक है एरन जोन्स, काफ़ी एक्सपीरियंस भी है, एवरेज वाइज भी बहुत अच्छे हैं, फोर्टी का एवरेज रखते हैं, तो इनके बिना भी आप बिल्कुल मत जाइए, ठीक है। बाकी डिफरेंशियल में गजानंद सिंह है, जिनको आप ग्रैंड लीग टीम में ट्राई कर सकते हैं, थ्री से फोर डाउन आएंगे, रिसेंट फॉर्म अच्छा है। एस फाउचे को नहीं रिकमेंड करूंगा, एस मोदानी ओपनिंग पर आएंगे, ग्रैंड लीग में अच्छे पिक रह सकते हैं, ठीक है। खराब प्लेयर नहीं है S Modani, small league team में भी लेना हो तो एज ए डिफरेंशियल ले सकते हैं, और ज़्यादा प्लेयर पर ध्यान देने को नहीं कहूँगा। आते हैं ऑलराउंडर सेक्शन पर गाइस, जहाँ पर स्टीवन टेलर यूएसए के बहुत इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर हैं, स्पिन भी डालेंगे, रन्स भी करेंगे। अगर आपको नहीं पता तो एक बार फिर से बता दूं, ये वेस्ट इंडीज़ के लिए भी खेल चुके हैं, ठीक है, और साथ में इनके पास डिफरेंट टी ट्वेंटी लीग्स में भी खेलने का एक्सपीरियंस है, तो इनको आप जरूर लीजिए। बाकी एच वाई फ्रांस यहाँ पर डिसेंट ऑलराउंडर है, बैटिंग बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट्स देंगे। जे निकॉल लॉफ्टी-ईटन ये भी अच्छे ऑलराउंडर है, बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट देंगे। निसर्ग पटेल भी अच्छे ऑलराउंडर हैं, आप इनको भी ले सकते हैं। एंड केंजीगे भी अच्छे ऑलराउंडर हैं, जो कि कमाल के डिफरेंशियल आपके लिए बन सकते हैं। मेरे हिसाब से गेम चेंजर, सिलेक्शन बहुत कम है, स्पिन डालेंगे, रन्स करेंगे, ध्यान रखिए। और गाइस इन दोनों को मैं ज़्यादा रिकमेंड करूंगा भी नहीं, अगर खेलते भी हैं तो मैं अभी के लिए सबको ले रहा हूँ, ठीक है। H Y France, J Nicol Loftie Eaton, Nisarg Patel और केंजीगे, मैं ज़्यादा ऑलराउंडर्स के साथ जा रहा हूँ, ठीक है। आप चाहे तो एक ऑलराउंडर कम करके एक एक्स्ट्रा बैटर या फिर बॉलर को भी ले सकते हैं, ठीक है, ये आपके ऊपर है। अब आते हैं गाइस बॉलिंग सेक्शन पर, जहां पर आपको मिलेंगे सौरभ नेत्रावालकर, अली खान, ठीक है, जो कि अपनी अपनी टीम के अपनी टीम के सबसे इंपॉर्टेंट फास्ट बॉलर में से एक है। Netravalkar left arm fast, Ali Khan right arm fast, ठीक है। बाकी बेन सिकोंगो के मैं उतना नहीं रिकमेंड करूंगा, उनसे ज़्यादा बर्नेट स्कूल्स को रिकमेंड करूंगा जो कि अच्छे लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर हैं, रन्स भी कर सकते हैं, यहाँ पर कुछ रन्स भी करना जानते हैं, तो उनका ध्यान रखिए। बाकी ट्रम्पल मैन भी अच्छे फास्ट बॉलर हैं, आपके लिए यहाँ पर डिफरेंशियल बहुत अच्छा रह सकते हैं, ठीक है। तो बॉलिंग सेक्शन में ये चार बेस्ट है, नेट्रा वालकर, अली खान, ठीक है, बर्नार्ड स्कूल्स और ट्रम्पल मैन। इन चार के बाद अगर किसी को ट्राई करना हो देन यहाँ पर गाइस ऑप्शन में आपके पास आएंगे सिकोंगो, ठीक है, और गाइस यहाँ से काइल फिलिप खेलते हैं तो वो, लेकिन मेनली फोकस आपको जो मैंने चार यहाँ पर बॉलर बताए हैं उन पर करना। मैं स्कूल्स को ज़रूर लूँगा जो कि स्पिनर है, विकेटें लेते हैं नॉर्मली। अब गाइज मुझे यहाँ पर तीन में से किसी एक को लेना है, नेट्रा वालकर, अली खान और ट्रम्पल मैन। जिस टीम का पहला बॉलिंग रहेगा, मान लीजिए यूएसए का पहले बॉलिंग रहेगा, तो आप नेट्रा वालकर और अली खान में से किसी एक को ले लीजिएगा। अगर नमीबिया का पहले रहता है देन आप ट्रम्पल मैन को ले सकते हैं। मैं अभी के लिए ट्रम्पल मैन के साथ हूँ, लेकिन नेट्रा वालकर और अली खान ये दोनों भी काफ़ी अच्छे फास्ट बॉलर हैं, इनका ध्यान रखिएगा, स्पेशली अली खान का, इनके पास बहुत अच्छा पेस भी है, यॉर्कर भी अच्छा डालते हैं, ध्यान रखिएगा गाइस। बाकी ये बनता है अभी के लिए हमारा टीम का प्रीव्यू। सीवीसी की बेस्ट ऑप्शन की बात करूं तो सीवीसी के लिए आपके पास जो गाइस बेस्ट ऑप्शन मेरी नज़र में है उनमें आते हैं स्टीवन टेलर, ठीक है, गरहड इरास्मस, ये दोनों प्लेयर, उसके अलावा निसर्ग पटेल, ये ती, ये तीन ऑप्शन हो गए। और चौथा ऑप्शन अगर आपको चाहिए तो जे निकॉल लॉफ्टी-ईटन, ठीक है, ये चार प्लेयर मैं आपको सीवीसी के लिए रिकमेंड कर सकता हूँ, जो कि मेरे हिसाब से बेस्ट ऑप्शन है आपके लिए। बाकी अगर आप मुझसे पूछेंगे कि मेरे सीवीसी कौन है, तो अभी के लिए मैं सेफ जा रहा हूँ, कैप्टनसी स्टीवन टेलर को दे रहा हूँ और वाइस कैप्टनसी दे रहा हूँ निसर्ग पटेल को, जो कि थोड़ा डिफरेंशियल है, लेकिन मैं उनके साथ ही जा रहा हूँ। आप गरहड इरास्मस के साथ भी जा सकते हैं, जो कि बैटिंग के साथ आपको बॉलिंग से भी पॉइंट दे सकते हैं। जे निकॉल लॉफ्टी-ईटन भी अच्छे रह सकते हैं, खराब नहीं है। ग्रैंड लीग टीम में कैंजीगो को ट्राई कर सकते हैं और गाइज यहाँ पर ट्राई कर सकते हैं ग्रैंड लीग टीम में आप एम वैन लिंगन को, ठीक है, जो कि काफ़ी कंसिस्टेंट प्लेयर है। तो ये बनता है गाइस अभी के लिए हमारा टीम का प्रीव्यू। इसमें डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट टीम में चेंजेस होने वाली है। फाइनल टीम अपडेट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी। सो अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन नहीं हुए हैं तो एक बार फिर से मैं आप सभी को यहाँ पर रिमाइंड करा रहा हूँ, आपको हमारी टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उस लिंक पर क्लिक कर कर हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी आज की इस वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताना बिल्कुल भी ना भूलें, और मैं आपसे बहुत जल्द मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।